ओम शांति। 20 नौ 2022 के ईश्वरीय महावाक्य हैं। आज की साकार मुरली का सार है। आज मीठे बाबा ने आत्म पंछियों से कहा, मीठे बच्चे, बाप समान पतितों को पावन बनाने का पुरुषार्थ करो। यह समय बहुत वैल्यूबल है, इसलिए व्यर्थ बातों में अपना समय बर्बाद मत करो। एक एक सेकंड पद्मा पदम रत्नों की कमाई करने का समय संगम युग है, तो इसलिए अपना समय बिल्कुल झरमई झुगमई बातों में मत बर्बाद करो। प्रश्न है मुरली का, बाप बच्चों के किस एक बात पर बहुत तरस खाते हैं? उत्तर है, कई बच्चे आपस में झरमई झगमई कर अपना समय बहुत गंवाते हैं। झरमई झगमई माना यहाँ वहाँ की बातों में, व्यर्थ बातों में, है ना। कहेंगे बाबा की मुरली सुनने का समय नहीं है और किसी संबंधी कोई दोस्त का साथ वालों का फ़ोन आ गया तो ना जाने कौन-कौन से रिलेटिव्स और कौन-कौन से पुराने किस्सों को याद कर लेंगे। एक घंटा बीस मिनट, लेकिन मुरली के लिए समय नहीं निकाल पाते हैं। कहते हैं टाइम ही कहाँ रहता है। तो इस तरह जब आप झरमई झगमई कर अपना समय बर्बाद करेंगे तो बाबा की पढ़ाई के लिए समय ही कहाँ मिलेगा। बीस मिनट तो निकाल सकते हैं और भल कुछ भी करिए, लेकिन मन बुद्धि से तो उससे जुड़कर रह सकते हैं। तो बाबा उत्तर में कह रहे हैं किस पर तरस खाते हैं। बाबा कहते कई बच्चे आपस में क्या करते हैं, झरमई झगमई कर अपना समय बहुत गंवाते हैं। घूमने फिरने जाते हैं तो बाप को याद करने के बजाय व्यर्थ चिंतन करते हैं। तो बाप को याद करने के बजाय यहाँ वहाँ की बातें करेंगे। बाप को उन बच्चों पर बहुत तरस पड़ता है। बाबा कहते मीठे बच्चे, अब अपनी जीवन सुधार लो, व्यर्थ समय नहीं गंवाओ। तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने के लिए सच्ची दिल से बाप को युक्ति युक्त याद करो, लाचारी याद नहीं करो। भगवान उवाच, बच्चे भी समझते होंगे ज़रूर कि भगवान हमको पढ़ा रहे हैं। हम बहुत पुराने स्टूडेंट हैं, कल्प कल्प हम ही स्टूडेंट बनते हैं ना, ईश्वरीय पाठशाला में आते हैं, पढ़ते हैं बाप से। तो एक ही टीचर के पास कोई भी पढ़ते नहीं हैं, बारह मास पढ़ेंगे फिर टीचर बदली करेंगे। एक साल के बाद टीचर बदली हो जाता है, केजी से बारहवीं तक तो एक ही टीचर नहीं पढ़ाता। बाबा कहते हैं यहाँ यह मुख्य टीचर बदली नहीं होता, ये फ़र्क है।
बाबा कहते बाकी बच्चियां तो बहुत हैं, राजयोग सिखाने के लिए एक से तो काम चल ना सके, पावन बनने के लिए कितने ढेर बुलाते हैं, एक को ही बुलाते हैं। पावन बनाने वाला एक ही टीचर ठहरा, जो पावन रहेगा वही तो पावन बनाएगा, जो पावन नहीं है वो तो पावन बना ना सके। बाबा कहते वो तो एक ही टीचर ठहरा, वंडर है जो पतित पावन को बुलाते हैं, समझते कुछ भी नहीं। द्रौपदी ने भी पुकारा ना कि हमें यह नग्न करते हैं, रक्षा करो। आधा कल्प तुम पुकारते आए हो, बोलो तुम ही सबको पुकारते थे ना। द्रौपदी का मिसाल दिया है। पतित तो सारी दुनिया है, पतित और पावन में रात दिन का फर्क है। पतित हैं पत्थर बुद्धि, बाप आकर सब विकारों से घृणा दिलाते हैं। आत्मा समझते हैं कि मुझ आत्मा का यह शरीर पतित है। तुम भी समझते हो यह शरीर पतित है, जंक लगा हुआ है। जिन्हों को पावन फर्स्ट क्लास शरीर है वह सारे विश्व पर राज्य करते थे, उनको कहेंगे पारस बुद्धि। पत्थर बुद्धि और पारस बुद्धि का गायन भी भारत में ही है। तो बच्चों को ख्याल आना चाहिए कि हम पतित भारत को पावन कैसे बनाएं। परंतु नंबरवार सर्विसेबल को यह ख्यालात आते होंगे और पतितों को पावन बनाने का पुरुषार्थ करते होंगे। बाप का पहला फर्ज ही है यह कि बाप आते ही हैं तमो प्रधान से सतो प्रधान बनाने, तो जितना बाप को होना है उतना बच्चों को भी होना चाहिए। बाप कहते हैं मैं तुमको अपने से भी ऊंचा बनाता हूँ, तुमको ख्यालात भी जास्ती चलने चाहिए, क्योंकि बाप तो वापस अपने निर्वाण धाम शांति धाम में चले जाते हैं, रेस्ट करते हैं। लेकिन यहाँ तो हम विश्व पर राजा ही करते हैं, सोने चांदी के महलों में रहते हैं ना, हीरे जवाहरातों से जड़े महलों में अपना जीवन निकालते हैं, है ना, सुख की दुनिया में जाते हैं और विश्व पर राजाई करते। तो बाबा कहते फिर तुम्हें जा, जास्ती ख्याल चलने चाहिए ना कि कितना ऊंचा बनाते हैं, डबल सरताज बच्चों के लिए इतना आते हैं बाबा, है ना, वो भी पराए तन में पराए राज्य में। तो बाबा थोड़े ही कहते हैं, बाबा थोड़े ही चार तीन चार घंटे बैठ समझाते हैं प्रदर्शनी आदि में। बाप बच्चों की महिमा करते हैं, परंतु वह खुशी वह योग कम दिखाई देता है। इसलिए बेहद का बाप जो इन द्वारा पढ़ाते हैं यह सबसे नज़दीक है। कौन? ब्रह्मा बाबा। इतना एक, इतना एकदम नज़दीक बाप दादा कब देखा है जो कंबाइंड रहे सदा। मुख्य यही आत्मा।
आत्मा निकल जाए तो शरीर कोई काम का नहीं, फिर शरीर के साथ तुम कुछ भी करो, जलाओ, मारो, काटो, चीरो, फाड़ो, उसको कुछ भी नहीं होता, क्योंकि जिसके द्वारा शरीर का कुछ होता था वो तो छोड़कर दूर खड़ी हुई, आप घर से बाहर निकलें और क्या पता कोई कार आकर टक्कर मार दे और आत्मा दूर खड़ी होकर तुमको देखती रह जाए, है ना। कितना टाइम है, क्षण मात्र में तो निकल जाती है। तो बाबा कहते फिर शरीर कुछ काम का नहीं रहता, मनुष्य के शरीर की कोई वैल्यू नहीं है। फिर भी पशु पक्षियों की चमड़ी से तो चप्पल, जूते, पर्स, ना जाने क्या क्या बनाते हैं, हमारा तो कुछ भी वैल्यू नहीं रहती, कोई काम में नहीं आता, राख हो जाता है, जिससे बना उसी में मिक्स हो जाता है, एक दिन मिट्टी में हो ही जाना, मिल ही जाना। तो जानवरों जानवरों आदि की तो हड्डियां भी काम में आ जाती हैं, चमड़ा भी काम में आता है, मनुष्य का तो कुछ भी नहीं बनता, हड्डियां पानी में डाल खत्म कर देते हैं, निशानी भी नहीं रहती। फिर भी रोना गाना चलता है, इतना मोह रहता है। बाबा कहते कोई निशानी नहीं रहती, उन्हों की निशानी फिर भी जंगलों में पड़ी रहती है, है ना, जानवरों की। तो मनुष्यों का सतयुग से लेकर त्रेतांत तक तो मूल्य है। देवताएं हैं तब तो पूज्य लायक हैं, पीछे पाई की वही वैल्यू नहीं रहती। इसलिए कहा जाता है पत्थर बुद्धि। भरी ढोते रहते हैं, पैसे आदि की चिंता रहती है, वहाँ तो बिल्कुल निश्चिंत रहते हैं। जो बाबा की बनाई दुनिया होती है ना, ब्रह्मा के द्वारा क्रिएट की नई दुनिया है ना, मनुष्य रूपी नई दुनिया, उस दुनिया में तो बिल्कुल निश्चिंत रहते हैं। तो बाप कहते हैं कि तुम्हारा यह शरीर बहुत वैल्यूबल है, यह टाइम भी वैल्यूबल है, इनको वेस्ट नहीं गवाओ, फालतू बातों में समय नहीं गवाओ, अपनी आत्मा को याद के बल से सतो प्रधान बनाना है और कोई उपाय पावन बनने का नहीं है। एक ही शास्त्र में भगवान वाच हैं, जिसको कहते हैं श्रीमद् भगवत गीता। तो बाप कहते हैं आओ कंगाल बच्चे तुम्हें सिरताज बनाओ। तो तुम भी समझते हो कि बरोबर हम कंगाल हैं, है ना। अब गीता शास्त्र तो एक श्री श्री की श्रीमत क्या कहती है, हम्म? भगवत गीता जो ज्ञानदाता सा, ज्ञान सागर बाप है, वो आकर के हमें क्या बनाते हैं, कंगाल से सरताज बनाते हैं ना। तो बाबा <laughs> कहते हैं कंगाल बच्चे आओ तुम्हें सरताज बनाओ। तुम भी समझते हो कि बरोबर हम कंगाल हैं, भल बहुत धनवान हैं, पद्मा पद्म पति हैं, उन्हों के फोटो नाम आदि निकालते हैं ना, निकालते हैं। तुम बच्चों में भी नंबरवार धनवान हैं, तुम कहेंगे हम स्थायी सच्चे धनवान हैं।
यह धन ही साथ देता है। तुम्हारे आगे सब वह कंगाल है। नाम भल पदमपति आदि है। सतगुरु बाबा ने भी तुम्हारा नाम पद्मा पदमपति अविनाशी रखा है। तुम हो स्वर्ग के पदमपति, वह है नर्क के पदमपति। नर्क और स्वर्ग को तुम समझते हो, वह पत्थर बुद्धि बिल्कुल नहीं समझते। आगे चल तुम्हारे पास आएंगे, जब विनाश देखेंगे तब समझेंगे यह तो पुरानी दुनिया का विनाश हो जाएगा। फिर कहेंगे यह ब्रह्म कुमार कुमारियां तो सच कहते थे। अच्छा, अब क्या करना है? कुछ कर नहीं सकेंगे, पैसे आदि एकदम जल मर सब खत्म हो जाएंगे। बॉम्ब्स आदि गिरते हैं तो मकान जायदाद आदि सब खत्म हो जाता है। बीमार व्यक्ति फिर भी हॉस्पिटल जाके अपना इलाज करा सकता है, लेकिन यदि बॉम्ब आदि गिरे कहीं तो बॉम्ब से तो हॉस्पिटल डॉक्टर ही उड़ जाते हैं। तो अब आपके पास बचा क्या? सभी उड़ गया तो आप बीमार हो तो जा सकते हैं, लेकिन इस बीमारी का तो कोई इलाज ही नहीं है जहाँ सब कुछ खत्म हो जाता है ना। तो बाबा कहते हैं सब कुछ खत्म हो जाता है, मकान जायदाद आदि, शरीर भी खत्म हो जाते हैं। यह तुम देखेंगे, बड़ा भयानक सीन आने वाला है। बाबा कहते जायदाद आदि सब खत्म हो जाता है। हम्म, उस समय ज्ञान में आ नहीं सकेंगे। अब यह भगवान बैठ समझाते हैं, कोई मनुष्यों की बात नहीं है। बच्चे जानते हैं हम आए हैं भगवान से पढ़ने, तुम कितने तकदीरवान हो यह भी सबको निश्चय नहीं है। निश्चय हो तो भगवान से क्यों नहीं पढ़े? रात दिन बत्तियां जगाकर मर झुक झुरकर भोजन ना खाकर भी एकदम पढ़ने को लग पड़ते लग पड़े। वाह, यह तो इक्कीस जन्मों की कमाई है। बहुत अच्छी रीति पढ़ने को लग जाए। पढ़ाई भी क्या है, मुख्य है ही बाप को याद करना। बाप को बहुत तरस आता है। बाबा जानते हैं बच्चे घूमने फिरने जाते हैं, एक भी बाप की याद में नहीं रहते, झरमई झगमई बहुत करते हैं। बच्चों को बहुत औना रहना चाहिए, बस टाइम बहुत थोड़ा है, भारत कितना बड़ा है, बहुत सर्विस है, पहले अपनी जीवन तो सुधार लें। है? बाबा बहुत बार कहते हैं बच्चे झरमई झगमई मत करो, यह बातें छोड़ दो, अपना जीवन सुधारो। सर, सर्व कल्याण तब होगा जब स्व कल्याण करोगे। सबको आपस में लड़ मरना है, ड्रामा की भाव ही ऐसी है। तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने में टाइम तो लगता है ना। अपने दिल से पूछना है कि हम कितना समय याद करते हैं। सच्चे दिल से, बहुत प्यार से, युक्ति युक्त याद को, याद कोई पाँच मिनट भी मुश्किल करते हैं। समझो बाबा क्या समझा रहे हैं। बहुत लव से याद किया जाता है, बाबा के लव में लीन हो जाना है।
इतना बाबा के प्यार में समा जाना है, मानो संसार में कुछ है ही नहीं। इतना उस डेप्थ में चले जाना है समुद्र के, बिल्कुल कहते समुद्र का तह जितना चले जाओ चले जाओ चले जाओ, ख़त्म नहीं होता। ऐसे ही बाप के लव में बिल्कुल नीचे तक चले जाना है, चले जाना है, चले जाना है, जाते ही रहना है, क्योंकि ये तो बेहद का प्रेम का सागर है, बेहद का वर्षा देने वाला दाता है। बाबा हम बच्चों से बेहद बेहद मोहब्बत करते हैं, वो भी निस्वार्थ, उसके बदले में उन्हें कुछ नहीं चाहिए। तो बाबा कहते हैं इतना लव से याद किया जाता है, बिगर लव कभी किसको याद करते हैं क्या? बहुत हैं जो लाचारी हालत में याद करते हैं, जब कुछ बिगड़ जाता है तब मना लेते हैं, तब याद करते हैं। लब से याद करना आता ही नहीं। सच्ची दिल पर साहेब राजी। देखो बाबा एक ही आवाज़ करते हैं, मन मना भव, अर्थात याद करो तो तुम्हारे सब पाप कट जाएंगे। हम ही तुम्हारा दोस्त हूँ, बाकी तो सब हैं दुश्मन। तुम एक दो के भी दुश्मन हो, बहुत आपस में लड़ते झगड़ते हैं तो दोस्त कैसे ठहरे। सबसे बड़ा दुख यहाँ यही है कि व्यक्ति जाने अनजाने सामने वाले व्यक्ति को इतना दुख देते हैं, फिर भी वो कभी एहसास नहीं करते हैं कि मैंने जाने अनजाने सामने वाले व्यक्ति का कितना दिल दुखाया है। बाबा कहते हैं यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ एक ही दोस्त है तुम्हारा, बाकी सब दुश्मन हैं, तो दोस्त कैसे ठहरे। बाप कहते हैं अगर आत्मा भाई भाई समझो तो दुश्मनी सारी ख़त्म हो जाए। कैसे दुश्मनी सारी ख़त्म होगी? आत्मा आत्मा एक दूसरे को जब साक्षी होकर के देखेंगे और एक पिता को देखेंगे कि एक पिता के संतान विश्व में सर्व आत्माएं उस एक की ही संतान हैं, तो आपस में हम भाई भाई हुए। और जब हम एक परिवार समझते हैं, खुद खुद को एक पिता की संतान समझते हैं, तो फिर आपस में आत्मिक प्यार रहेगा, स्नेह रहेगा, तो फिर हम आपस में लड़ेंगे झगड़ेंगे नहीं ना। बाबा कहते हैं फिर इस तरह से सारी दुश्मनी ख़त्म हो जाए। ना नाक ना कान ना मुख है तो दुश्मनी किससे रखेंगे? हम तो निराकार आत्माएं हैं ना, ये शरीर तो हमने सिर्फ पहना है और जहाँ मिला है वहीं छूट जाना है, और हम जहाँ से आए हैं वहाँ हमें जाना है। अब हमारा जाने का समय हो गया है, इसीलिए हर एक आत्मा उस शांति को याद करती है, उस प्रेम को याद करती है, उस पवित्रता को याद करती है, क्योंकि इस संसार में इतनी अपवित्रता हो गई है कि हर कोई उससे घृणा करने लग गया है। वो चाहता है कि मैं पवित्र बनूं, लेकिन वो पवित्र बन जो चाहते हैं उनको बनने नहीं देते और जो नहीं चाहते हैं तो सामने वाले का बिगाड़ करते हैं। बाबा कहते हैं यदि तुम खुद के स्वरूप में टिकोगे, न नाक न कान न मुख न पैर न हाथ, तो फिर दुश्मनी किससे रखेंगे? शरीरों को देखो ही नहीं। तुम भी आत्मा, वह भी आत्मा, तो दुश्मनी निकल जाती है। बहुत मेहनत है, बिगर मेहनत कुछ मिलता है क्या? उस पढ़ाई में भी कितना माथा मारते हैं, सहज भी है। बाप कहते हैं सिमर सिमर सुख पायो। यह तो जानते हो कि भक्ति मार्ग में सिमर सिमर दुख ही पाया है। जिसको सिमरते हैं उनके ऑक्यूपेशन का पता नहीं है। मंदिरों में विराजमान मूर्तियों को पूज रहे हैं, पूज रहे हैं, फल फूल बेलपत्र नारियल अगरबत्ती मिठाई ना जाने क्या क्या चढ़ा रहे हैं। अब बाबा कहते हैं वहाँ तो मुख के मीठे बोल चढ़ाने हैं। ऊपर का जो ये मुखौटा पहन रखा है उस मुखौटा को कहीं दूर छोड़ करके सिर्फ खुद को आत्मा निश्चय करके आना है। एकदम पवित्र प्योर आत्मा है ना। मत्था टिकते हैं ना, यहाँ हमारा तिलक लगाते हैं ना, क्योंकि यहाँ आत्मा का स्थान है। और हम जब सोचते हैं कई बार तो यहाँ ही हाथ रख करके सोचते हैं, क्योंकि सोचने का कार्य ये करती है ना कि ये करता है, है ना। तो यह सब जो हम करते हैं, हम महालक्ष्मी को, जैसे आज एक व्रत निकला अभी दो दिन के नीचे कि महालक्ष्मी का व्रत है इस महीने का और इस समय का आखिरी त्यौहार, तो महालक्ष्मी तो यहाँ है ही नहीं, तो व्रत आदि क्या चलेगा। महालक्ष्मी तो वहाँ है, यहाँ तो जगत अम्बा है, है ना। तो यह सब बातें जो सत्य बाप बताते हैं, सत्यराज समझाते हैं, तो कोई समझने तैयार ही नहीं है, ना जाने क्या क्या करते हैं और उनके ऑक्यूपेशन को जानते नहीं। कितने बाबा कहते हैं कितना सिमरते हैं, हुँ? हनुमान को सिमरो, गणेश को सिमरो, एक है सिमर सिमर सुख पायो, दूसरा है सिमर सिमर दुख पायो। क्योंकि भक्ति रात है ना, शिव बाबा की रात थोड़े थोड़े ही हो सकती। रात में धक्का खाया जाता है, पहले नंबर में यह ब्रह्मा धक्का खाते हैं, है ना। इन्होंने भी तो बारह गुरु किए, खुद का चित्र रख के तकिए के नीचे सोते थे, जब जैसे ही पता चला तो सब कुछ छोड़ दिया। बाबा कहते सबसे ज़्यादा इन्होंने धक्का खाए हैं। उसके साथ तुम ब्राह्मण भी साथी हो, ब्राह्मणों का सारा कुल है, जो भी ब्राह्मण बनते हैं वह आकर सुख पाते हैं सिमरने से। और किसको सिमरने से?
उस निराकार राम को सिमरने से। और उस जब निराकार राम को सिमरते हैं और उसकी याद में श्वासों श्वास अपना लगा देते हैं, सारा सब कुछ उनको समर्पित कर देते हैं, तो जो समर्पित करते हैं वो तो उनको ट्रांसफ़र हो जाता है, और जो संस्कार ले जाते हैं साथ में सिमरने के बाद जो परमात्मा के गुण उनमें आते हैं वो गुणों को धारण कर फिर उसका स्वरूप बन, फिर पावन तन लेकर के वो देवी राज्य में देवता कुल की आत्माएँ बनकर राज्य करती हैं। तो बाबा कहते हैं इस तरह से यह सिमरने से सुख पाते हैं। तुम सबको कहते हो कि शिव बाबा को याद करो तो पाप कट जाएंगे। तुम एक बाप का सिमरन करते हो, मनुष्य तो अनेकों का सिमरन करते करते पाप आत्मा बन जाते हैं, सीढ़ी उतरते जाते हैं। अब तुम एक बाप को याद करो अर्थ सहित। बाप कहते हैं मैं आया ही हूँ वर्षा देने, पावन बनाने। अर्थ है ना, शिव बाबा पतित पावन है, यह किसको पता भी नहीं है। कोई आकर बतावे तो सही कि कैसे आकर पावन बनाते हैं। तुम्हारे पास यहाँ बैठे भी पूरी रीति जानते ही नहीं हैं। माया भुलाने वाली कोई कम नहीं है। तुम खुद कहते हो बाबा हम याद करते हैं, माया भुला देती है। बाबा कहते हैं अरे तुम बाबा को याद करते नहीं हो, हम्म, याद नहीं करेंगे तो वर्षा कैसे मिलेगा? बाप से सिवाय, बाप के सिवाय कोई वर्षा देगा? जितना बाप को याद करेंगे उतना वर्षा ऑटोमेटिकली मिलेगा। सीधा समझाते हैं। राजा स्थापन हो रही है, इसमें सूर्यवंशी भी बनते हैं। कितने मनुष्यों के कान तक आवाज़ पहुंचाना है। बाबा कहते हैं बच्चे मंदिरों में जाओ, गली गली में जाकर सर्विस करो। बाबा के भक्त सो देवताओं के भक्त। जैसे मंदिरों व सत्संगों में बैठ रहते हैं, बुद्धि कहाँ ना कहाँ धंधे धोरी मित्र संबंधियों आदि तरफ दौड़ती रहती, धारणा कुछ भी नहीं। मंदिर में जाते हैं, भला आप कीर्तन कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, और मान लीजिए आप चले तो गए क्योंकि आपका बच्चा घर में कुछ बीमारी है या कुछ है, परेशानियां हैं घर में, आप भल मंदिर में चले जाएंगे तो आप मंदिर में भल कितना भी सिमरन करें देवी देवताओं का, लेकिन घर की तो याद रहेगी क्योंकि आप अपने बच्चे को बीमार छोड़ करके गए हैं, तो कुछ ना कुछ तरफ बुद्धि तो दौड़ती रहती है। तो फिर धारणा क्या हुई? कुछ भी नहीं। यहाँ भी ऐसे है, जो कुछ भी सुनते नहीं, झुटका खाते रहते हैं, बाप को देखते नहीं। अरे ऐसे बाप को तो कितना ना अच्छी रीति देखना चाहिए, सौंप दो सब कुछ बाबा को।
जो भी टेंशन है, जो भी परेशानी है, जो भी उलझने हैं, जो भी समस्याएँ हैं, जो भी आपके जीवन में अड़चने चल रही हैं, इस तरह से आप कोई अड़चन को नहीं भी आ रही है, सोच रहे हैं डरवस कुछ भय है, कुछ है, तो इस तरह से सब कुछ सौंप दो, हो जाओ पूरी शिद्दत से उनको समर्पित कर दो मन बुद्धि से। तो बाबा कहते हैं इस तरह से दौड़ेगी बुद्धि, यहाँ वहाँ झुटका खाएंगे, बाप को नहीं देखेंगे। अरे ऐसे बाप को तो कितना ना अच्छी रीति देखना चाहिए। सामने टीचर बैठा है, बाप कहते हैं मैं इन कर्मेंद्रियों द्वारा तुमको पढ़ाता हूँ, है ना। आत्मा पढ़ती है, बाप आत्माओं से बात करते हैं, इस चित्र को नहीं देखते हैं, आँख कान नाक आदि पढ़ते हैं क्या? पढ़ने वाली आत्मा है। दुनिया में यह किसको पता नहीं है, क्योंकि देह अभिमान है ना, आत्मा में ही सब संस्कार है। बाप कहते हैं आत्मा को देखो, कितनी मेहनत की बात है। मेहनत बगैर विश्व के मालिक थोड़े ही बनेंगे, मेहनत करेंगे तब विश्व के मालिक बनेंगे। वंडर तो देखो कि बेहद की पढ़ाई है, पढ़ाने वाला बेहद का बाप है। राजा से रंग तक यहाँ ही बनते हैं इस पढ़ाई से। जितना जो पढ़ते और पढ़ाते हैं उतना उच्च पद पाते हैं। बाप आते ही हैं पढ़ाने, पतित से पावन बनाने। बाप को देखते ही नहीं तो क्या समझना चाहिए। कई कई कहेंगे हमें बाप तो दिखाई नहीं देते, कैसे देखें? अरे अपने बाप को क्या देख करके याद करते हो? पाई पैसे का पद नौकर चाकर जाए बनेंगे। नौकर चाकर जैसे राजा के पास होते वैसे प्रजा के पास होते, है ना। कहेंगे तो दोनों को ही नौकर। आप चाहे फ्लाइट चलाने वाला हो, उसे हम कह ज़रूर देते हैं कि वो कैप्टन है, वो एरोप्लेन उड़ाता है, है ना। तो वो एरोप्लेन उड़ाने वाला भी तो ड्राइवर ही है, भल वो ऊपर उड़ा रहा है, एक नीचे ट्रक ड्राइवर है तो ट्रक ड्राइवर को भी ड्राइवर कह देते हैं, एक कार चालक को भी हम ड्राइवर कहते हैं, हाँ, लेकिन उसको भी तो ड्राइवर ही कहेंगे, वो प्लेन उड़ा रहा है, ये ट्रक चला रहा है, है ना। तो बाबा कहते हैं फ़र्क क्या है, कुछ भी नहीं। तो इस तरह से चाहे राजा के पास नौकर बनो और चाहे प्रजा के पास, तो नौकर तो दोनों ही पिछाड़ी में करके थोड़ा लिफ्ट मिलती है। मोचरा खाकर मानी रोटी टुकड़ा मिल जाएगा। तो पुरुषार्थ बहुत अच्छा होना चाहिए, बाप से बहुत प्यार से सुनना चाहिए, इतना होना लगा रहना चाहिए कि मुरली ना मिले तो ऐसा लगे जैसे कि हमारा आज का दिन क्या से क्या हो गया है, ऐसी कौन सी कमी रह गई है जो हमने नहीं खाया है, है ना। कहते हैं सुबह उठते ही विचारों का भोजन करो, अच्छे श्रेष्ठ संकल्पों का भोजन करो तो पूरा दिन बहुत श्रेष्ठ होगा, है ना। इस तरह से बाबा कहते हैं बहुत अच्छा पुरुषार्थ करना है, बहुत प्यार से सुनना है, फिर रिपीट भी करना चाहिए। स्कूल में पढ़ते हैं, फिर घर में जाकर स्कूल के काम करते हैं, रिपीट करते हैं ना, ऐसे नहीं कि सिर्फ घूमते फिरते हैं, पढ़ाई का होना रहता है। यहाँ तो कई हैं जो कुछ भी नहीं समझते, बिल्कुल जैसे पुराने पत्थर बुद्धि हैं बाबा का बनकर। अगर फिर कड़ी भूलें करते हैं तो सौ गुणा दंड मिल जाता है। बा, तो बाप समझाते हैं, मीठे मीठे बच्चे टाइम वेस्ट मत करो, बहुत भारी मंजिल है, कल्प कल्प तुम्हारा ऐसा ही पद बन जाएगा। यहाँ तुम आए हो नर से नारायण बनने, नौकर चाकर बनने थोड़े ही आए हो। पिछाड़ी में सबको एक्यूरेट साक्षात्कार होगा कि हम यह बनने वाले हैं। बुद्धि भी कहती है जो किसका कल्याण ही नहीं करेंगे वह क्या पद पाएंगे। कोई तो रात दिन बहुत सर्विस करते रहते हैं, प्रदर्शनी मेले में बहुत सर्विस होती है। बाबा कहते हैं ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें म्यूजियम में बनाओ जो मनुष्यों की दिल उठे देखने की, समझेंगे कि यहाँ तो जैसे स्वर्ग लगा पड़ा है। सेंटर्स को स्वर्ग थोड़े ही कहेंगे। दिन प्रतिदिन नई बातें होती रहती हैं, चित्र बनते रहते हैं, विचार सागर मंथन होता रहता है ना। समझाने के लिए ही चित्र आदि होते हैं। बाबा भी मनुष्यों को दैवी गुणों वाला बनाते हैं तो आत्मा भी नई, शरीर भी नया मिलता है। नया माना नया, नए कपड़े बदल फिर पुराने थोड़े ही पहनेंगे। भगवान आएगा तो ज़रूर कमाल करके दिखाएंगे ना। भगवान है ही स्वर्ग की स्थापना करने वाला। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, सबका साथी सबका सहारा। धारणा के लिए मुख्य सार, पहला बाबा ने कहा बाप जो सुनाते हैं उसे बहुत प्यार से आत्माभिमानी होकर सुनना है। सुनाने वाले को भी आत्मा निश्चय करो, खुद को भी आत्मा निश्चय करो, और जो सुनाने वाला सुप्रीम सोल है उसे तो सुप्रीम सोल आत्मा ही देखना है ना, परमात्मा को भी। तो सामने बैठकर बाप को देखते रहना है, झटका नहीं खाना है, पढ़ाई में बहुत रुचि रखनी है, भोजन त्याग कर भी पढ़ाई ज़रूर करनी है। दूसरा, एक बाप को सच्चा दोस्त बनाना है। आपस में दुश्मनी समाप्त करने के लिए आत्मा भाई भाई हूँ यह अभ्यास करना है। शरीर को देखते हुए भी नहीं देखना है। वरदान बाबा ने दिया, लाइट स्वरूप की स्मृति द्वारा व्यर्थ के बोझ से हल्का रहने वाले तीव्र पुरुषार्थी भव। जो अपने निजी लाइट स्वरूप की स्मृति में रहते हैं, उनमें व्यर्थ को समर्थ में परिवर्तन करने की शक्ति होती है। वे व्यर्थ समय, व्यर्थ संग, व्यर्थ वातावरण को सहज परिवर्तन कर डबल लाइट रहते हैं। साथ साथ ब्राह्मण परिवार के संबंध में, सेवा के संबंध में भी हल्के रहते हैं। उनका रिश्ता किसी भी पुराने संस्कार व संसार से नहीं रहता। किसी देहधारी व्यक्ति या वस्तु की तरफ उनकी आकर्षण हो नहीं सकती। ऐसे तीव्र पुरुषार्थी बच्चे सहज ही फरिश्तेपन की स्थिति को प्राप्त कर लेते हैं। स्लोगन बेफिक्र बादशाह बनना बनना है तो तन मन धन को प्रभु समर्पित कर दो। बेफिक्र बादशाह बनना है तो तन मन धन को प्रभु समर्पित कर दो। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाप दादा, शुक्रिया आप सभी भाई बहनों के स्नेह का, प्यार का। ओम शांति, गुड नाइट।